हेलो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम लाउस के गले पर तुर्पाई वाली पट्टी लगाना सिखेंगे किसी को पाइपिन पसंद नहीं आती है तो वह तुर्पाई वाली पट्टी लगाते हैं इससे गले का लुग बहुत ज्यादा अच्छा आजाता है सबसे पहले तो हम इस त्रीके से तीजाओ पर करने लगबग् सबसे देगा करनी है वरोओं कि इस तरीके से कणरों कि निचान करना है और यह पैसी को अकि मेंदा करना है और देखिए दो पॉइंट दो पर हमें एक निशान लगाना है मारकर से ठीके उसके बाद पटी को इस तरह से फोल्ड कर लीजे अंदर की और सिर्फ पॉइंट दो की हमने पटी लगानी है और गले के स्टार्टिंग से आप से स्टार्ट कीजे लगाना गल्यप可ण पटी लगाते वक्ति पटी को हलका हलका सामें खिंचतेयों रखना है और जो कपड़ा जयता है स्टी को फोल्ड कर दीचे आप पूरे पटी पर पहले निशान लगा सकते हैं स्थिद्री सिलाई नहीं लग रही है तो पूरे गल्हें पर हमेंद पत्टी को हल्का हलका सा खीचते होगे लगाना है देखिए जो आर्मुल की जो सॉल्डर्स की शिलाई आती है वहां से एक इंची तरफ और एक इंची इस तरफ हमें पट्टी को थोड़ा ज़ादा खीचन इतना भी नहीं हमें खींचना है कि कपड़ा ऐसे खींचने लग जाए उसमें सलवट आ जाए पस थोड़ा सा ज्यादा खींचना है या पर सोल्डर की तरफ से इससे खंदे बिल्कुल भी नहीं नीचे गिरते हैं इस तरीके साथ बराबर पटी लगा लीजिए पूरे नेक प बाद देखिए हमें एक्षा फैब्रिक कट कर देना है बराबर सारे फैब्रिक को कट कर लीजिए अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें अब देखिए सारी पटी को इस तरफ फोल्ड कर देंगे उसके जश्ट पास में इससे पटी एकदम अच्छे से दब जाएगी यह देखिए हमने पूरी लगा लिए अब हम पटी को अंदर के और फोल्ड करेंगे और उसके ओपर तुर्पाई करेंगे तो पहले हमें पटी को अंदर के और फोल्ड करते हुए गले को देखिए जिस अब यहां पर हमें पतली पतली सी बारीक से लगानी चाहिए इस तरीके से पास-पास में अच्छी फिनिशिंग के साथ काम कीजेगा तुर्पए वाली पाइपन बहुत अच्छी लगती है आप भी जरूरू ट्राइग कीजेगा और आप थोड़ा-थोड़ा सा पत्टी को खींचते लगाए इससे आपका जो गला है वो एकदम फिटिंग रहेगा इस तरीके समय इतनी बारीक स्टिश लगानी है कि बहार के और एकदम बिल्कुल भी ना दिकाई दे बहुत ही बारीक सी होनी चाहिए और फिर इस तरीके से हाथ से पत्टी को थोड़ा प्रेस कर दीजिए जिससे धागा एकदम बराबर हो जाएगा यह दिखे बार के और हमें बिल्कुल भी नजर नहीं आ रही एकदम चोटी-चोटी सी जदा पास में से दिखेंगे तो ही नजर आएंगी यह दिखे हमारा नेक रेडी इस तरीके से कितना पर्फेक्ट लग रहा है और यह एकदम पर्फेक्ट भी रहेगा गले पर एकदम चिपका होसा रहेगा और सोल्डर्स भी इसके नहीं गिरेंगे क्योंकि हमने अच्छे से खीच लिया पट्टी को और हमने जो कच्छी से ल